तो लोकसभा चुनाव को लेकर सियासी हलचल तेज हो चुकी है। झारखंड के लिए एन डी ए ने सभी चौदह सीटों के लिए प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। वहीं इंडिया गुट ने सभी प्रत्याशियों की घोषणा की है, लेकिन दोनों ही तरफ से मुस्लिम समाज को टिकट नहीं दिया गया है और इस पर राजनीतिक बयानबाजी तेज हो चुकी है। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने इंडिया गुट पर तंज कसते हुए कहा कि सिर्फ मुस्लिम समाज को ठगने का कार्य इंडिया गुट ने किया है और वहीं भाजपा सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के मुहिम के साथ चलती है। वहीं झामुमो की ओर से प्रवक्ता बटर सिंह ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा और एन डी ए धर्म की राजनीति करती है और इंडिया गुट सभी चीजों को देखकर कार्य करती है।
अल्पसंख्यकों को देखिए, हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के नारे पे चलते हैं। हम हिंदू मुस्लिम अगड़ा पिछड़ा नहीं देखते, लेकिन कोशिश करते हैं कि सामाजिक समीकरण पूरे तरीके से साधा जाए। अब आप देखें, हम लोगों ने जो उम्मीदवार दिया है उसमें से हमारी जो जनरल सीटें थी उसमें से जो हमारा पचहत्तर प्रतिशत उम्मीदवार हमने दिया वो ओ बी सी समाज से दिया। इसके उलट कांग्रेस ने अब तक जो सीटें घोषित की उसमें पचहत्तर प्रतिशत दूसरी जातियों से दिया, ओ बी सी के सिर्फ पच्चीस परसेंट रखा, दो सीटें तो ट्राइबल के रिजर्व थी। तो इनका जो कहना है कि जो जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी, तो भाई अल्पसंख्यकों को आप क्यों भूल जाते हैं? अल्पसंख्यक का तो रहनुमा होने का कांग्रेस दावा करती है ना। वो दूसरी बात है कि सच्चा रिपोर्ट ने इनकी कल ही खोल दी थी कि सबसे कम मुसलमानों को नौकरी कांग्रेस के सरकार में मिली थी। तो मुस्लिमों की बात तो करेंगे, वोट तो लेंगे, लेकिन टिकट नहीं देंगे। यही कांग्रेस की असलियत है।
धर्म और कास्ट की राजनीति तो करती ही आ रही है भाजपा, और वो ऐसी पार्टी हम लोग को बोल रही है जिसने पूरे इंडिया में कहीं एक सिंगल मुस्लिम एम पी नहीं है। और चूंकि ये लोकसभा का टिकट है, पूरे भारत में वोटिंग होनी है, तो आप पूरे भारत का परिदृश्य उठा के देखिए और इंडी गठबंधन में कितने मुस्लिम भाइयों को और मुस्लिम समाज का रिप्रेजेंटेशन कितना है। जब वो डाटा कंपेयर करेंगे तो आपकी जो क्वेरी है वो खुद ही खुद क्लियर हो जाएगी। और देखिए, वो ऐसे लोग, एक इंग्लिश में कहावत है, डेविल प्रीचिंग the scriptures, तो जो शैतान है वो वेद पढ़ के ज्ञान दे रहा है, तो यही बी जे पी का हाल है। और जिस तरह से मोदी जी बार बार और बी जे पी बार बार राम मंदिर और राम लल्ला और हिंदू मुस्लिम करके वोट मांग रही है, और ई सी आई इलेक्शन कमीशन जो सोया हुआ है कुंभकर्ण की नींद, तो यही दिखाता है कि कितने non-partisan वे से मतलब इलेक्शन नहीं हो रहे हैं और किसी न किसी तरह से इलेक्शन कमीशन भी बी जे पी के साथ खड़ा होके इंडी गठबंधन को हराने में पूरी अपनी ताकत लगा रहा है।